नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ।
टाटा सन्स के एक सफलतम चेयरमैन रहे रतन टाटा अब हमारे बीच नहीं है। जब वह वानप्रस्थ आश्रम में जीवन व्यतीत कर रहे थे तो उनके साथ अक्सर एक दुबला पतला युवक दिखता था, जिनसे रतन टाटा भी अक्सर सलाह मशवरा किया करते थे। हम जिस पतले दुबले से युवक की बात कर रहे हैं उनका नाम है Shantanu Naidu. वो रतन टाटा के असिस्टेंट रहे हैं। महज 31 साल के शांतनु में कुछ तो खासियत रही होगी जो कि दिग्गज उद्योगपति रतन टाटा उनके साथ अपना समय गुजारते थे। देखा जाए तो रतन टाटा का 31 वर्षीय Shantanu Naidu से खास जुड़ाव रहा है। हालांकि रतन टाटा का इससे कोई पारिवारिक संबंध नहीं है। Shantanu Naidu टाटा ट्रस्ट के डिप्टी जनरल मैनेजर के रूप में काम करते थे। उनकी प्रतिभा से रतन टाटा भी कायल थे। तभी तो रतन टाटा ने खुद फोन करके कहा था कि मेरे असिस्टेंट बनोगे। इसके बाद वह साल 2022 में रतन टाटा के ऑफिस में जीएम बन गए। Shantanu Naidu मुंबई के रहने वाले हैं। Shantanu Naidu का जन्म उन्नीस सौ तिरानवे में महाराष्ट्र के पुणे में हुआ था। शांतनु रतन टाटा को स्टार्टअप्स में निवेश के लिए बिजनेस टिप्स देते थे। Shantanu Naidu की देश भर में व्यवसायी, engineer, junior assistant, DGM, social media influencer, लेखक और उद्यमी के रूप में काफी प्रसिद्धि है। Shantanu Naidu ने बिजनेस इंडस्ट्री में एक ऐसा मुकाम हासिल किया है जो कई लोगों के लिए हमेशा एक सपना होता है। तभी तो वो रतन टाटा के अंतिम दिनों में साथी बने। लिंक्डइन प्रोफाइल के मुताबिक शांतनु जून 2017 से टाटा ट्रस्ट में काम कर रहे हैं। इसके अलावा नायडू ने टाटा एलेक्सी में डिजाइन इंजीनियर के तौर पर भी काम किया। वो सोशल मीडिया पर भी काफी एक्टिव रहते हैं। एक बार उन्होंने फेसबुक पर आवारा कुत्तों के लिए रिफ्लेक्टर के साथ बनाए गए डॉग कॉलर के बारे में लिखा था। इस रिफ्लेक्टर की वजह से ड्राइवर उन्हें मुंबई की सड़कों पर देख सके। इस पोस्ट पढ़ने के बाद रतन टाटा ने उन्हें एक मीटिंग के लिए बुलाया था। बस वह पसंद आ गए। इसके बाद मई 2022 से रतन टाटा के साथ काम करने लग गए। Shantanu Naidu की रतन टाटा के साथ अप्रत्याशित दोस्ती जानवरों के प्रति उनके साझा प्रेम के कारण पनपी। दोनों की मुलाकात साल 2014 में हुई थी, जब नायडू ने आवारा कुत्तों को रात में कारों की टक्कर से बचाने के लिए रिफ्लेक्टिव कॉलर बनाए थे। उनकी पहल से प्रभावित होकर टाटा सन्स के मानद चेयरमैन ने नायडू को उनके लिए काम करने के लिए आमंत्रित किया। शांतनु की पढ़ाई अमेरिका के कार्नेल यूनिवर्सिटी में हुई है। वहां से उन्होंने एमबीए किया। टाटा ग्रुप में काम करने वाले वह अकेले नहीं हैं। दरअसल Shantanu Naidu टाटा ग्रुप में काम करने वाली पांचवी पीढ़ी है। अमेरिका से पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने टाटा ग्रुप में नौकरी करना पसंद किया। नौकरी के अलावा वह गुड फेलोज के ऑनर भी हैं। यह वरिष्ठ नागरिकों को कॉम्प्रिहेंसिव सपोर्ट उपलब्ध कराती है। बताया जाता है कि इस कंपनी का वैल्यू करीब 5 करोड़ रुपए है।
इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।